बच्चो आज हम हिंदी में वर्ड मिलान करेंगे हमने इस तरफ एक पंक्ती में कुछ वर्ड लिखे है और दूसरी पंक्ती में इस तरफ कुछ वर्ड लिखे है अब हम पहली बंक्ति के वर्ण को पहचान कर दूसरी पंक्ति में वहीं वर्ण देखेंगे कि कहां पर बना है और रेखाओ के माध्यम से फिर हम वर्ण से वर्ण को मिलाएंगे बच्चो चलिए यह कारे शुरू करते हैं सबसे उपर ये बच्चों बना है दा, दा से होती है दवात, अब हम दूसी पंक्ती के वन दा से हम इस दा को रेखा के माध्यम से इस प्रिकार से मिलाएंगे दा के नीचे बना है था, था से होती है थर्मस, अब देखिए इधर भी ये दा के नीचे था बना है, हमने इस था को था से मिला दिया था के नीचे बना है था, था से होता है तर्बूज, इस वाली पंक्ती में सबसे उपर ये था बना है हमने ता को ता से मिला दिया ता के बीचे बना है बच्चो ना ना से होता है नल अब दूसरी पंक्ती में सबसे नीचे बना है ना हमने रेखा के माध्यम से इस ना से ना को मिला दिया अब सबसे नीचे बना है धा धा से होता है धनुश हमने दूसी पंक्ती पे बने धा को पहचान कर रेखा के माध्यम से इस धा को मिला दिया इस प्रकार बच्चों हमने वन को पहचान कर रेखा के माध्यम से वन मिलान किया बच्चों आप भी अपनी कौपी में इसी प्रकार से वन मिलान करिये